नमस्कार, hindi sahityawarta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। दोस्तों, आज हम discuss करेंगे हिमाचल प्रदेश में हुए 2019 में स्टेट एलिजिबिलिटी टेस्ट के बारे में। और इसमें देखिए जो भी प्रश्न पूछे गए थे उनके बारे में हम discuss करेंगे कि किस तरीके का प्रश्न पत्र पूछा गया था और किस तरीके का लेवल प्रश्न पत्रों को, प्रश्नों को पूछने का था। ये सारी चीज़ें हम इसमें discuss करेंगे। और अभी की जो परीक्षा है देखिए 22 नवंबर को होने जा रही है और परीक्षा से पहले जितने भी हमारे प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर हैं उनको पढ़ना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि एक तरीके से वहाँ से हमें आइडिया जैसा हो जाता है कि किस तरीके की परीक्षा जो है इस बार पूछे जाने की संभावना होगी। तो चलिए दोस्तों, बिना देर किए शुरुआत करते हैं आज के लेक्चर की और देखते हैं कि किस तरीके का प्रश्न जो है पूछा गया था 2019 की परीक्षा में, जो 14 जुलाई 2019 को एग्जाम हुआ था। यहाँ पर देखिए दोस्तों, ये प्रश्न पत्र पिछले साल का है और इसमें जो प्रश्न पूछे गए थे पूरे के पूरे 100 प्रश्न हैं। और देखिए, नागरी प्रचारिणी सभा की स्थापना कब हुई, ये पहला प्रश्न है। और विकल्प हैं देखिए 1900, 1904, 1893 और अठारह सौ संतानवे। तो देखिए इस प्रश्न को समझना इसलिए ज़रूरी था क्योंकि नागरी प्रचारिणी सभा पूछा गया है, ना कि नागरी प्रचारिणी पत्रिका। ठीक है, तो ये दो चीज़ें हैं, ये ध्यान रखना है। अगर नागरी प्रचारिणी पत्रिका होगा तो उसका उत्तर होगा अठारह सौ सत्तानवे, जबकि नागरी प्रचारिणी सभा की स्थापना कब हुई थी, ये हुई थी अठारह सौ तिरानवे में। तो पूरा, पूरी जो तारीख थी देखिए वो थी आपकी 26 जुलाई अठारह सौ तिरानवे। और ये किसके द्वारा किया गया था, श्याम सुंदर दास, और साथ में थे इनके राम नारायण मिश्र और शिव कुमार सिंह। तो देखिए इसको याद करने की ट्रिक इस तरीके से ही है, राम श्याम और शिव। तो आप इस तरीके से भी इसको याद रख सकते हैं कि राम श्याम और शिव के द्वारा नागरी प्रचारिणी सभा की स्थापना हुई थी 26 जुलाई अठारह सौ तिरानवे में। तो ये छोटी सी ट्रिक है, राम श्याम शिव, है ना, नागरी प्रचारिणी सभा के संबंध में। ठीक है, तो अठारह सौ तिरानवे इसका क्या है, सही उत्तर होगा। और इसके जो प्रथम अध्यक्ष रहे देखिए सभा के, वो कौन थे, वो थे बाबू राधाकृष्ण दास, जो भारतेंदु हरिश्चंद्र जी के कौन थे, फुफेरे भाई थे। तो ये कुछ एक चीज़ें हैं देखिए, परीक्षा से पहले मैं इसलिए आपको ये बता रहा हूँ क्योंकि बहुत सारी चीज़ें हैं जो Set की परीक्षा में पूछी जाती हैं और इस तरीके से ही प्रश्न या तो सीधा प्रश्न पूछ लिया जाएगा। हालांकि देखिए पिछली बारी का जो पेपर था वो बहुत कठिन पेपर था, इसलिए हम ये मान के थोड़ा सा चल सकते हैं कि इस बार की जो परीक्षा है वो उससे थोड़ी सी आसान हो सकती है, क्योंकि Set की परीक्षा में अक्सर ये होता है कि एक साल का जो लेवल होता है वो बहुत हाई रखा जाता है, लेकिन दूसरे ही साल ये बिल्कुल उसका स्तर जो है वो थोड़ा हमें कम देखने को मिलता है। आप देखेंगे कि 2019 से पहले वाला जो पेपर पूछा गया था वहाँ पर जो प्रश्न इन्होंने बताए थे वो बहुत ही सरल सरल से प्रश्न थे। मतलब कि पहले जब तीन पेपर होते थे तो दूसरे पेपर में लगभग लगभग 50 में से 40 से ऊपर ही सब लोग ठीक करके आए थे, मैक्सिमम लोग, मतलब 45, 46, 47, और किसी ने अगर अच्छे से तैयारी की होती तो 50 में से 50 भी ले सकता था। तो इस तरीके का लेवल उस वक्त पूछा गया था। लेकिन जैसे ही 2019 में हम गए तो वहाँ पर हमारे, हम देखते हैं कि हमारी जो कट ऑफ थी वो भी बहुत नीचे आ गई थी, है ना।
तो इस बार संभावना ये है कि थोड़ा सा आसान पेपर हमें देखने को मिलेगा, लेकिन फिर भी हमें अपनी तैयारियों में कोई भी कोताही और कोई भी लापरवाही नहीं बरतनी चाहिए। तो इसलिए देखिए यहाँ पर इस प्रश्न से मैंने बहुत सारे प्रश्न आपके पहले ही क्लियर कर दिए कि नागरिक प्रचारणी सभा काशी और इसमें जो 26 जुलाई अठारह सौ तिरानवे को ये इसकी स्थापना इसका स्थापना हुई थी किसके द्वारा? श्याम, राम और शिव के द्वारा, राम श्याम शिव। ठीक है, तो ये आपने याद रखने हैं। प्रथम अध्यक्ष के बारे में अगर पूछेंगे तो बाबू राधा कृष्ण दास और भारतेंदु के फुफेरे भाई। फिर अगर नागरिक प्रचारणी पत्रिका की बात की जाए तो वो हुई है अठारह सौ संतानवे में, और जिसके संपादक श्याम सुंदर दास, गौरी शंकर, हीराचंद ओझा, शुक्ल जी और चंद्रधर शर्मा गुलेरी इत्यादि बहुत सारे लोग उसमें रहे हैं। ठीक है, तो ये तो हो गया हमारा पहला प्रश्न। देखिए अगला प्रश्न है, देखिए कौन सा कथन सही है। तो देखिए यहाँ पर पूछा क्या गया है, कथन सही कौन सा है। तो हम अक्सर क्या करते हैं कि प्रश्न को आधे अधूरे पढ़ लेते हैं और अपने नीचे जो विकल्प हैं उनको ही देखने लग जाते हैं। इसलिए परीक्षा से पहले देखिए आपने देखा होगा प्रश्न पत्र में इसीलिए लिखा गया होता है कि प्रश्नों को अच्छे तरीके से पढ़ लें, तभी हम अपने उत्तर को सही तरीके से कर सकते हैं। तो देखिए खड़ी बोली में संज्ञा शब्दों के साथ वा जुड़ता है, तो ये वाली बात क्या है आपकी, असत्य है। क्यों? क्योंकि जो वा जुड़ता है वो किसमें जुड़ता है? देखिए अवधि में। तो अवधि को इसीलिए क्या कहा जाता है, वाकारांत बोली कहा जाता है या भाषा कहा जाता है। ठीक है, ब्रज की क्रियाओं में व्यंजन द्वित्व का प्राधान्य है। तो देखिए व्यंजन द्वित्व किसमें होता है? ये कौरवी में होता है, ना कि ब्रज में होता है। जैसे हम लिखते हैं ना बड्डा, खड़ा, ठीक है, तो गड्ढा, तो ये किसमें है? ये खड़ी बोली या कौरवी हिंदी के अंतर्गत आता है, जो आपका व्यंजन द्वितीयकरण है। ठीक है, फिर आधा देखिए अवधि में औकारांत की प्रवृत्ति है, तो ये वाला कथन भी क्या है, ये असत्य है। क्यों? क्योंकि जो पहले वाले कथन में ही हमने बात कर ली कि जो अवधि है वो कैसी है, वो वाकारांत है, ना कि औकारांत है। तो देखिए ये औकारांत और वाकारांत या आकारांत, ये इनसे क्या अभिप्राय है? देखिए आकारांत का मतलब है जिस शब्दों का उच्चारण करते वक्त अंत में अगर आ की ध्वनि आ रही है तो आकारांत, जैसे वा की आवाज़ आ रही है देखिए वाकारांत, तो अवधि क्या है, वाकारांत है, जो हमने पहले ही कर लिया था कि खड़ी बोली नहीं है, अवधि है। ठीक है, वाकारांत से देखिए क्या अभिप्राय है, जैसे जगदीश है किसी का नाम तो उस तरीके से बोला जाता है जगदीशवा, है ना। तो ये इसका मतलब क्या है आपका, आप की वाकारांत है ये। औकारांत जहाँ पर दो मात्राएं आ जाएगी औ की अंत में, ठीक है, बैठो, ठीक है, तो वहां पर क्या हो जाएगा आपका, ये हो जाएगा आपकी औकारांत। ठीक है, नेक्स्ट है देखिए आखिरी जो डी है, भोजपुरी में नए विभक्ति चिन्ह का अभाव है। तो ये वाला कथन क्या है, यही इसमें सत्य है कि भोजपुरी में क्या है, नए विभक्ति चिन्ह का अभाव है, मतलब उसमें नए विभक्ति चिन्ह नहीं लगाया जाता है।
तो विकल्प नंबर डी क्या होगा, दूसरे प्रश्न का सही उत्तर होगा। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से नाट्य संधियां हैं। तो देखिए नाट्य संधियां, नाट्यवृत्तियां या फिर अर्थ प्रकृतियां या फिर आपका अर्थोपक्षेपक, अर्थोपक्षेपक या फिर नाट्य वृत्तियां या कार्यावस्थाएं, ये अलग अलग चीज़ें हैं। इनके बारे में जानकारी होना बहुत ज़रूरी है जो हमारे काव्यशास्त्र के अंतर्गत आता है। तो इसमें सबसे पहले जो चीज़ है देखिए, प्रारंभ, प्रयत्न, प्राप्त्याशा, नियताप्ति और फलागम। तो ये किसके अंतर्गत आता है? देखिए ये आती है आपकी कार्यावस्थाएं, ठीक है। तो ये कितनी हैं? पांच हैं, ठीक है। तो उसके बाद आता है आपका देखिए बीज बिंदु, पताका, प्रकरी और कार्य। तो ये आपकी जो अर्थ प्रकृतियां होती हैं वो हैं ये, ठीक है। तो नाट्य संधियां नहीं हैं ये, ये याद रखना है। फिर आता है आपका देखिए मुख, प्रतिमुख, गर्भ, विमर्श और निर्वहन। तो ये चीज़ें किसके अंतर्गत आती हैं? यही आपकी नाट्य संधियों के अंतर्गत आती हैं, मुख, प्रतिमुख, गर्भ, विमर्श और निर्वहन। फिर आता है आपका देखिए उसके बाद आखिरी जो विकल्प है विष्कंभक, चूलिका, अकांस्य, अंकावतार और प्रवेशक। तो ये आते हैं आपके अर्थोपक्षेपक के अंतर्गत। तो यहाँ से देखिए अलग अलग तरीके से प्रश्न पूछा जा सकता है, या तो यूं पूछा जा सकता है कि कार्यावस्थाएं कौन कौन सी हैं, या फिर अर्थ प्रकृतियां जो बीज बिंदु पताका हैं ये अर्थ प्रकृतियां हैं, और मुख प्रतिमुख गर्भ विमर्श ये क्या हैं आपकी नाट्य संधियां हैं, और विष्कंभक, चूलिका, अकांस्य, अंकावतार और प्रवेशक ये क्या हैं, ये आपकी जो अर्थोपक्षेपक होते हैं ये वो हैं। लेकिन इसके अलावा एक और चीज़ भी पूछी जाती है, वो है नाट्यवृत्तियाँ। तो नाट्यवृत्तियाँ चार हैं, बाकी जो भी आपको यहाँ पर चार विकल्प दिए गए हैं देखिए वो सब के सब क्या हैं, पाँच पाँच हैं। मतलब कार्यावस्था, अर्थ प्रकृतियाँ, नाट्य संधियाँ, अर्थोपक्षेपक, ये क्या है, ये पाँच पाँच होते हैं। जबकि एक चीज़ और है जो यहाँ पर मेंशन नहीं है देखिए, वो है नाट्यवृत्तियाँ। तो नाट्यवृत्तियाँ होती हैं चार, देखिए कौन कौन सी, कौशिकी, सात्वती, आरभट्टी और भारती। क्लियर है? तो इस तरीके से भी प्रश्न पूछा जा सकता है, इसके लिए भी आपने तैयार रहना है। उसके बाद देखिए दोस्तों क्या है आगे कि तमस का कौन सा पात्र कथनी और करनी में समान होने की विडंबना को व्यक्त करता है। तो देखिए तमस जो उपन्यास है उसके बारे में हमने विस्तार से बात की हुई है कि भीष्म साहनी का है कि कब लिखा गया है, है ना। तो आप हमारी जो प्लेलिस्ट बनी हुई है हिंदी उपन्यास जो हम नेट की तैयारियाँ करवाते हैं वहाँ पर आपको ये मिल जाएगा। जो हिंदी उपन्यास की सीरीज़ है वहाँ पर हमने इसको विस्तार से किया हुआ है कि इसके पात्र कौन से और किस तरीके का उनका स्वभाव है, ठीक है। तो यहाँ पर पूछा गया है कि तमस का कौन सा पात्र कथनी और करनी में समान होने की विडंबना को व्यक्त करता है। तो यह आपका पात्र देखिए विकल्प नंबर बी जरनैल सिंह, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न है देखिए प्रश्न संख्या पाँच, मीरा की निम्नलिखित पंक्तियों में किस में से किस में खुली चुनौती का भाव है। तो खुली चुनौती जो दे रही है देखिए वो कौन सी पंक्तियां हैं। तो इस वाले प्रश्न का जो सही उत्तर होना चाहिए देखिए वो होगा आपका विकल्प नंबर डी, ठीक है। मीरा री लगन लगिया होना हो जो होया। तो मीरा, इससे इन पंक्तियों का अभिप्राय क्या है देखिए वो ये कह रही हैं कि मीरा के का जो प्रेम है वो कृष्ण के लिए ही, अब जिस किसी ने जो करना है वो मतलब कुछ भी कर ले उससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि जो भी होए, है ना।
हुइयाँ से क्या अभिप्राय है, इस तरीके से ही है मीरा री लगन लगियाँ, मीरा की जो लगन है वो लग चुकी है, अब जो होगा वो देखा जाएगा। तो एक तरीके से खुली चुनौती वो दे रही हैं इन वाली पंक्तियों में। तो विकल्प नंबर डी क्या होगा, इसका बिल्कुल सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है देखिए, निम्नलिखित में से कौन गद्य और काव्य की भाषा में कोई तात्विक भेद नहीं मानते? तो काव्य की भाषा में कोई तात्विक भेद नहीं मानते हैं, ये कौन है? देखिए इसका जो सही उत्तर होगा विकल्प नंबर बी देखिए विलियम वर्ड्सवर्थ, जो हमारे पाश्चात्य चिंतक हैं और इनके बारे में भी प्रश्न पूछा जाता है। इन्होंने देखिए काव्य की भाषा के संबंध में केवल तीन चीज़ें इन्होंने कही हैं, है ना, और उन्हीं तीन चीज़ों के को बहुत महत्वपूर्ण माना जाता है। और ये आपको जो आपका गोविंद पांडे सरस्वती पांडे वाली पुस्तक है उसमें अच्छे से बता दी गई हैं। तीन ही चीज़ें उन्होंने कही हैं कि काव्य में जो ग्रामीणों की दैनिक बोलचाल की भाषा का प्रयोग होना चाहिए, है ना। फिर ये कहते हैं कि दूसरी जो आपको प्रश्न में भी पूछी गई है कि काव्य और गद्य की भाषा में कोई तात्विक भेद नहीं होता है। और तीसरी जो महत्वपूर्ण चीज़ है देखिए वो उन्होंने ये कही है कि जो भाषा में कृत्रिमता और आडंबर है वो बाद के कवियों की देन है। तो ये वाली पंक्ति भी कई बार पूछी जाती है कि ये किसने कहा है कि जो भाषा में बनावटीपन है या आडंबर है वो बाद के कवियों की देन है। तो ये भी विलियम वर्ड्सवर्थ ने ही कहा है। यहाँ से प्रश्न पूछने की संभावना है। तो विलियम वर्ड्सवर्थ का बर्थ कब है ये भी पूछा जा सकता है, ठीक है। तो इसके बारे में भी आपको जानकारी होनी चाहिए। नेक्स्ट है देखिए आपका जैनेन्द्र कुमार का पहला उपन्यास कौन सा है इनमें से? परख है, त्यागपत्र है, सुनीता है या फिर कल्याणी है? तो देखिए जैनेन्द्र के उपन्यासों को याद करने की ट्रिक है, जैसे इनके जो चार उपन्यास हैं इनको आप इस तरीके से भी याद रख सकते हैं कि परख, सुनीता के त्याग और कल्याण को, ठीक है। जैनेन्द्र आप इस तरीके से भी आप रख सकते हैं कि जैनेन्द्र जी परख, सुनीता के त्याग और कल्याण को, है ना। तो परख से परख, त्यागपत्र से सुनीता से सुनीता, त्यागपत्र से त्यागपत्र और कल्याणी से कल्याण। तो सबसे पहला जो इनका है देखिए वो है आपका परख, ठीक है। उसके बाद देखिए निम्नलिखित में से अपादान कारक का उदाहरण है। तो देखिए अपादान कारक पूछा गया है। अगर आपने ग्रामर से रिलेटेड कुछ एक तैयारियां करनी है या कुछ एक प्रश्न, कई बार इस तरीके से एक आधा प्रश्न पूछ लिया जाता है, तो आप जो है हमारे hindi sahityawarta चैनल में ही हमने व्याकरण के नाम से एक प्लेलिस्ट बनाई हुई है, वहाँ पर जाके चेक कर सकते हैं। वहाँ पर हमने जो भी आपका ये समास, संधि वगैरह वगैरह है इनको अच्छे से discuss किया हुआ है और समास के अंतर्गत ही हमने कारक को भी रख दिया है कि कारकों को हम कैसे याद रख सकते हैं, ठीक है। तो अपादान कारक है देखिए उसका क्या होता है कि जहाँ पर कारक चिन्ह क्या आता है, से जुदाई वाला, डरने वाला। तो लड़का कुत्ते से डरता है, विकल्प नंबर बी देखिए, वो कुत्ते से क्या है, डर रहा है, मतलब कुत्ता उससे दूर जा रहा है, जुदाई हो रही है ना, है ना, तो या वो कुत्ते से दूर जा रहा है, तो इसलिए ये वाला विकल्प जो है क्या है, सही होना था, विकल्प नंबर बी। नेक्स्ट देखिए महावीर प्रसाद द्विवेदी ने सरस्वती के संपादन का कार्यभार कब संभाला था? तो देखिए महावीर सरस्वती सॉरी महावीर प्रसाद द्विवेदी और सरस्वती, तो ये प्रश्न बहुत महत्वपूर्ण है, कई बार इसको परीक्षा में पूछा गया है, खासकर एचपीपीएससी या फिर हिमाचल प्रदेश में जितनी भी परीक्षाएं होती हैं हिंदी से संबंधित, इस प्रश्न को जरूर पूछा जाता है। तो देखिए जो महावीर प्रसाद द्विवेदी हैं इन्होंने संभाला था ये 1903 में। लेकिन यहाँ पर देखने वाली बात यह है कि अगर इस तरीके से प्रश्न पूछ लिया जाए कि 1900 से 1903 तक इसके संपादक कौन थे, तो वो थे चिंतामणि घोष जी। तो ये चीज़ें भी हमें थोड़ी सी इसके बारे में जानकारी होनी चाहिए। क्लियर है दोस्तों। नेक्स्ट है देखिए प्रश्न संख्या दस, अंधायुग में श्री कृष्ण को प्रभु नहीं वंचक कहा है। तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा आपका विकल्प नंबर ए, गांधारी ने। तो अंधायुग नाटक के किसका है? ये धर्मवीर भारती का है, ठीक है। तो इसमें किसने कहा है उसको प्रभु नहीं बल्कि वंचक, तो ये कहा है गंधारी ने, विकल्प नंबर ए, ठीक है। नेक्स्ट है देखिए प्रश्न संख्या ग्यारह, इसमें आता है कि जो मैला आंचल में वर्ग संघर्ष का पक्षधर कौन है। तो मैला आंचल के बारे में भी हमने विस्तार से चर्चा की हुई है उपन्यास सीरीज के अंतर्गत। और खासकर एक और चीज़ बात यहाँ से देखने वाली ये है कि बहुत सारे स्टूडेंट्स ये पूछते हैं कि जो Set का पाठ्यक्रम क्या है। तो Set का पाठ्यक्रम बिल्कुल अब नेट की तरह ही कर दिया है कि अब जो आपका पूरा का पूरा जो नेट का पाठ्यक्रम है वही हमारे Set का भी पाठ्यक्रम है, ठीक है ना। तो इधर उधर जाने की ज़रूरत नहीं है, आपको जो पाठ्यक्रम मिला हुआ है आप उसी को ही देख सकते हैं। अगर आपको इसके पाठ्यक्रम की पीडीएफ चाहिए होगी तो आप मुझे मेरे टेलीग्राम ग्रुप के साथ जुड़ सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया जाएगा, ठीक है। मैला आंचल के बारे में मैंने पहले भी कहा कि विस्तार से हमने चर्चा की हुई है। और वर्ग संघर्ष का पक्षधर उसमें कौन है, ये आपका देखिए विकल्प नंबर ए इसका क्या होगा, सही होगा। जो कालीचरण है वही क्या है, वर्ग संघर्ष का प्रतिनिधित्व करता है, ठीक है। जो कालीचरण है वही क्या है, इसका पक्षधर है। नेक्स्ट है देखिए नागमती वियोग खंड में बारहमासा का शुरुआत हुई है। तो देखिए बारहमासा की शुरुआत कहाँ से हुई है नागमती वियोग खंड में, ये हुई आपका जो आषाढ़ से, ठीक है। आषाढ़ महीना जो होता है ना, वहाँ से इसकी क्या मानी जाती है, शुरुआत मानी जाती है किसकी, नागमती वियोग खंड की। और ये किसका खंड है एक, ये है आपका जो पद्मावत है। और इसी को हिंदी साहित्य की एक अनुपम निधि भी कहा जाता है नागमती वियोग खंड को, ठीक है ना। तो बहुत महत्वपूर्ण है ये भी। और उसके बाद अगला जो प्रश्न है देखिए, हंस पत्रिका के अल्पसंख्यकों पर केंद्रित अंक का संपादन किया था। तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए ये क्या था आपका विकल्प नंबर सी, असगर वजाहत ने। तो हंस पत्रिका का देखिए कौन सा बोल रहे हैं ये, अल्पसंख्यकों पर केंद्रित अंक, वो किया था इन्होंने, है ना। बाकी इसका दूसरे संपादक कौन है ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर जरूर बताइएगा। नेक्स्ट देखिए निम्नलिखित में से मुक्त साहचर्य का पर्याय क्या है। तो प्रश्न संख्या चौदह है देखिए, इसका जो सही उत्तर होगा ये होगा आपका फैंटेसी, है ना। तो फैंटेसी क्या है आपका मुक्त सहचार्य का पर्याय है। निम्नलिखित में से रामविलास शर्मा की पुस्तक नहीं है। तो रामविलास शर्मा भी आलोचकों में से प्रमुख माने जाते हैं और ये मार्क्सवादी आलोचक हैं, इनसे भी प्रश्न पूछे जाते हैं। अभी दो दिन पहले जब ugc net की परीक्षा हुई थी वहाँ पर भी रामविलास शर्मा से प्रश्न पूछे गए थे। तो देखिए इसमें से जो आ, पूछा क्या गया कि यहाँ पर इनकी पुस्तक नहीं है। तो परंपरा का मूल्यांकन, प्रेमचंद और उनका युग और भारतीय सौंदर्य बोध और तुलसीदास, ये तीन इनकी रचनाएं हैं, जबकि क्रांतिकारी कवि निराला जो है इनकी रचना नहीं है। ठीक है, तो ये किसकी कृति है ये आप भी मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं कि ये वाली कृति किसकी है, है ना, क्रांतिकारी कवि निराला। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, हम हशमत शीर्षक के अंतर्गत संस्मरण किसने लिखे हैं? तो हम हशमत के अंतर्गत शीर्षक के अंतर्गत लिखा है ये आपका, देखिए किसने लिखा है, विकल्प नंबर फिफ्टी सिक्सटीन का देखिए डी है ना, कृष्णा सोबती ने हम हशमत। इसके कितने भाग हैं? इसके तीन भाग हैं। ये भी आपको पता होना चाहिए कि थोड़ी सी जानकारी कि हम हशमत के अंतर्गत संस्मरण लिखे हैं सोबती जी ने और इसके भाग हैं तीन। ठीक है, नेक्स्ट देखिए दोस्तों, किस लेखक ने अपने इतिहास ग्रंथ में भक्तिकाल तक का ही इतिहास लिखा है? तो बहुत सिंपल साधारण सा प्रश्न है, ये भी हमने discuss किया हुआ है hindi sahitya warta चैनल के अंतर्गत, जो हम जहाँ पर हम आदिकाल के बारे में पढ़ रहे थे, वहाँ पर आप चाहें तो आप प्लेलिस्ट में जाकर चेक कर सकते हैं, यूनिट टू के नाम से प्लेलिस्ट जो बनी है। ठीक है, तो ये सबसे पहली बात तो है कि जो रामकुमार वर्मा है उन्होंने कौन सा इतिहास लिखा है, आलोचनात्मक इतिहास लिखा है ना, ना हिंदी साहित्य का आलोचनात्मक इतिहास 1938 में, ये भी जानकारी आपको होना बहुत ज़रूरी है। और इन्होंने ही क्या किया है, भक्ति काल तक का इतिहास लिखा है छः सौ तिरानवे से लेकर के सोलह सौ तिरानवे तक का। ठीक है, नेक्स्ट आता है देखिए, विशिष्टाद्वैतवाद का संबंध किस आचार्य से है? तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए वो होगा आपका विकल्प नंबर ए। ठीक है, रामानुजाचार्य का विशिष्टाद्वैतवाद। तो इसकी ट्रिक भी मैंने आपको बताई हुई है, अगर आपको नहीं मालूम अभी तक वो ट्रिक तो आप वो भी प्लेलिस्ट में जा करके सेकंड यूनिट में चेक कर सकते हैं कि इनको आप जितने भी ये वाद हैं, चाहे विशिष्टाद्वैतवाद है, द्वैताद्वैतवाद है, या फिर आपका दूसरा जो द्वैतवाद है उसके बारे में भी आपको अच्छे से मैंने बता दिया है वहाँ पर। वहाँ पर आप एक बार ज़रूर देखिएगा कि इनको किस तरीके से याद रखा जा सकता है ट्रिक के माध्यम से भी। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, अमीर खुसरो के बाद मुकरी लिखने वाले कवि हैं। तो इसका जो सही उत्तर होना चाहिए था देखिए वो होगा आपका विकल्प नंबर ए, भारतेंदु हरिश्चंद्र। ठीक है, तो अमीर खुसरो भी बहुत महत्वपूर्ण है। खुसरो से भी देखिए नेट में भी प्रश्न पूछे जाते हैं और Set में भी प्रश्न पूछे जाते हैं। खुसरो के बारे में शुक्ल जी क्या कहते हैं ये भी पूछा गया था। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट देखिए, जमीन पक रही है काव्यकृति के रचनाकार हैं। तो इस वाले प्रश्न में कंफ्यूजन इसलिए था क्योंकि दोनों ही केदारनाथ केदारनाथ अग्रवाल और सिंह दोनों नाम हैं। ठीक है, तो ये दो ही इसके विकल्प हो सकते थे, लेकिन अगर जिस किसी ने जल्दबाजी से किया होगा तो वो इसको गलत करके आया होगा। ठीक है ना, तो इसलिए सोच समझ के उत्तर करना है। तो इसलिए इसका जो सही उत्तर होगा देखिए वो होगा विकल्प नंबर बी, केदारनाथ सिंह। तो उनकी ये कृति है। ठीक है, जमीन पक रही है। नेक्स्ट देखिए, आपातकाल के दौरान किन साहित्यकारों द्वारा यकायक व्यवस्था विरोध की जगह व्यवस्था के समर्थन में कुछ लिखने पर एक कहानी यह भी मैं हैरत प्रकट की गई है। तो देखिए ये की गई थी आपका जो विकल्प नंबर डी है देखिए, रघुवीर सहाय और धर्मवीर भारती, इनके द्वारा हैरत प्रकट की गई थी। ठीक है, तो डी इसका क्या होगा था, सही उत्तर होना था। नेक्स्ट देखिए, रजिया संस्मरण में अभिव्यक्ति नहीं है। तो रजिया संस्मरण में किस चीज़ की अभिव्यक्ति नहीं की गई है, ये वाला प्रश्न यहाँ पर पूछा गया है। तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए विकल्प नंबर ए, स्त्री के प्रति पुरुष विकर्षण की। ठीक है, स्त्री के प्रति पुरुष विकर्षण की जो अभिव्यक्ति है इसमें नहीं है रजिया संस्मरण में। और ये किसकी कृति है देखिए, यह है रामवृक्ष बेनीपुरी जी की। ठीक है ना, इसके बारे में भी थोड़ी सी जानकारी जरूरी हो। ठीक है, नेक्स्ट है देखिए, भारतवर्ष की उन्नति कैसे हो सकती है में विस्तृत आलोचना की गई है। तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए ये होगा आपका विकल्प नंबर बी, भारतीयों के आलस्य की। तो भारतवर्ष की उन्नति कैसे हो, ये किसका निबंध है, ये भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। हमारे एमए में ये शायद पाठ्यक्रम में शामिल था। ठीक है, तो ये हमें याद होना चाहिए कि ये किसका है, आप ये भी मुझे बता सकते हैं कमेंट सेक्शन में जाकर। नेक्स्ट देखिए, महाभोज में लेखिका ने लोकतंत्र के किस स्तंभ के प्रति आशा का भाव व्यक्त किया है। तो महाभोज में लेखिका ने देखिए, ठीक है, तो महाभोज के अलावा साथ साथ ही साथ अगर आप आपका बंटी के बारे में देखेंगे तो वो भी बहुत महत्वपूर्ण होगा, क्योंकि आपका बंटी उपन्यास भी मन्नू भंडारी का बहुत महत्वपूर्ण उपन्यास है। तो यहाँ पर ये पूछा गया है कि इसमें महाभोज में इन्होंने किस स्तंभ के प्रति आशा का भाव व्यक्त किया है। तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए विकल्प नंबर आपका जो डी है, न्यायपालिका, उस उसके प्रति, है ना। ठीक है, अगला है देखिए, गैंग्रीन कहानी के संदर्भ में कौन सा कथन सत्य नहीं है। तो देखिए गैंग्रीन कहानी ये भी पाठ्यक्रम में शामिल है, चाहे नेट हो चाहे सेट हो, इसको भी पढ़ना जरूरी है। तो डी विकल्प इसका क्या होगा, सही होगा, क्योंकि इसमें सामाजिक संदर्भ और व्यक्ति चरित्र की गहन संवेदना का क्या है, अभाव है। तो ये कथन सत्य नहीं है, है ना। इसमें क्या है, सामाजिक संदर्भ है और व्यक्ति चित्र की गहन संवेदना है। ठीक है, नेक्स्ट है देखिए छब्बीसवां, नई कविता के किस कवि का संबंध गांधीवादी विचारधारा से है। तो नई कविता के संदर्भ में प्रश्न पूछा गया है देखिए कि किसका इससे संबंध गांधीवादी विचारधारा से है। तो भवानी प्रसाद मिश्र। तो डी इसका क्या होना था, सही उत्तर होना था। और जो भवानी प्रसाद मिश्र हैं देखिए, उनको उदय प्रकाश ने कहा था कविता का गांधी, जबकि वे स्वयं ये मानते थे कि वो गांधी नहीं है बल्कि गांधी के बेटे हैं, है ना। तो अन्य नाम क्या है इनका देखिए, भवानी प्रसाद मिश्र का, इनको सहजता का कवि भी कहा जाता है। तो ये कुछ एक चीज़ें हैं जो हमें पता होनी चाहिए। और इनकी जो प्रमुख रचनाएं हैं देखिए, जैसे सतपुड़ा का जंगल, इससे हमें नेट में भी परीक्षा में प्रश्न पूछा गया था, है ना। तो इनकी कविताओं के बारे में भी नाम, इनका प्रकाशन कब हुआ है, ये भी चीज़ें भी पता होनी चाहिए। नेक्स्ट है देखिए, विशिष्ट पद रचना कहा गया है, तो ये कहा गया है रीति को, ठीक है ना। जो हमारा काव्यशास्त्र है देखिए, उससे ये प्रश्न पूछा गया है। मन आवेगों का तंत्र है, पाश्चात्य काव्यशास्त्र का प्रश्न है देखिए, इसका जो सही उत्तर होगा आई ए रिचर्ड्स। तो रिचर्ड्स ने ही आवेगों की बात की हुई है, है ना। तो नेक्स्ट देखिए, भारत के संविधान में राजभाषा संबंधी अनुच्छेद, तो ये प्रश्न भी कई बार परीक्षा में पूछा गया है, 343 से 351।
और नेट में भी यहाँ से प्रश्न पूछा गया था। और एक बात दोस्तों जरूर ध्यान रखना कि अगर हम Set की परीक्षा पास करने जा रहे हैं या देने जा रहे हैं तो सबसे पहले जितने भी प्रीवियस ईयर के पेपर हैं, चाहे वो नेट के हैं या Set के, खासकर नेट की जो प्रीवियस ईयर के पेपर हैं उनको एक बार ज़रूर देख लें। वहाँ से बहुत सारे प्रश्न रिपीटेड होते हैं और उनकी संभावना हमेशा ही रहती है कि वो कहीं ना कहीं पूछे जाते हैं। ठीक है, तो नेक्स्ट है देखिए, आत्मजयी की कथावस्तु का आधार क्या है? तो ये है आपका कठोपनिषद, है ना। विकल्प नंबर ए इसका क्या होगा, सही होगा। और आत्मजयी किसकी कृति है? ये कुंवर नारायण जी की कृति है। ठीक है, तो कठोपनिषद के नचिकेता प्रसंग पर आधारित है ये, है ना, आत्मजयी। और ये है क्या वास्तव में? ये है प्रबंध काव्य। क्लियर है, तो इसके बारे में भी जानकारी रखना जरूरी है। कविता क्या है निबंध के अनुसार कविता की आयु बढ़ती है। तो कविता क्या है निबंध किसका है, ये भी पाठ्यक्रम में शामिल है, देखिए, है ना। निबंध आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी का, इन्होंने इसमें कही है कि कविता की जो आयु बढ़ती है वो बढ़ती है नाल सौंदर्य से। विकल्प नंबर डी क्या है, सही उत्तर होगा। लालपान की बेगम में नहीं है, तो लालपान की बेगम किसकी कृति है ये भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं दोस्तों। और ये देखिए इसका जो नहीं है पूछा गया है, बेगम में क्या चीज़ नहीं है, तो वो है आपका देखिए विकल्प नंबर डी, सामूहिकता के विघटन का दंश। ठीक है, ये चीज़ नहीं है इसमें। नेक्स्ट देखिए, दो बार जेल हो आए थे, किसी से दबना न जानते थे, खद्दर पहनते थे और फ्रांस की शराब पीते थे। गोदान के उपयुक्त कथन में व्यंग्य किया गया है। गोदान भी पाठ्यक्रम में शामिल है, है ना। उपन्यास कृषक जीवन की महात्रासदी कहा, कहा जाता है इसको। और दो बार जेल हो आए थे, ये किसके लिए कहा गया है? ये ये है आपका देखिए विकल्प नंबर जो ए है, ठीक है, खन्ना साहब, उन पर यह व्यंग्य किया गया है। नेक्स्ट देखिए, रश्मिरथी में इंद्र द्वारा प्रदत्त किस शस्त्र से कर्ण ने घटोत्कच का वध किया? तो रश्मिरथी किसकी कृति है ये भी आप मुझे बता सकते हैं। और शस्त्र से कर्ण ने घटोत्कच का वध किया था वो था एकाग्नि। देखिए आपको अगर इस तरीके से याद नहीं रहता वृतघ्नि वज्र पशुपत, इसको आप इस तरीके से याद कर सकते हैं कि वो एक ही शक्ति थी, है ना। एक बार अगर उसका यूज़ कर लिया तो फिर दोबारा उसको नहीं कर सकते थे, इसलिए एकाग्नि से भी इसको याद रखा जा सकता था, है ना। तो सही उत्तर ये होना था इसका। नेक्स्ट देखिए, विखंडन के लिए किसे माना जा, जाता है? तो ये थे आपके जाक देरिदा, है ना, विखंडनवादी हैं ये। विकल्प नंबर बी इसका क्या होना था, सही होना था। नेक्स्ट देखिए, दंडी के अनुसार काव्य गुणों की संख्या कितनी है? प्रश्न संख्या 36 है। देखिए इसका जो सही उत्तर होना था विकल्प नंबर सी 10। तो ये अधिकतर विद्वानों ने कितनी मानी है, 10 ही मानी है। काव्य गुण, काव्य दोषों वगैरह वगैरह, जो दोषों के बारे में भी पूछा जाता है वो भी हमें पता होना चाहिए कि किसने कितने माने हैं। काव्य गुणों की अगर बात करें तो वो 10 हैं दंडी के अनुसार। हिंदी के प्रथम नाटक के रूप में चर्चित नहुष के लेखक हैं, तो ये है देखिए आपके विकल्प नंबर ए जो है ये बाबू गोपाल चंद्र, ठीक है, भारतेंदु हरिश्चंद्र जी के पिता।
ठीक है, तो इनको माना जाता है, ये किसने माना है? भारतेंदु हरिश्चंद्र जी ने ही ये इनका जो नाटक है वो पहले नाटक में रखा हुआ है। निम्नलिखित में से यात्रा वृत्तांत हैं, तो इंद्रधनुष, रौंदे हुए, नदी की बांक छाया और कितनी नावों में कितनी बार, तो ये इनके क्या हैं? काव्य संग्रह हैं। जबकि एक बूंद सहसा उछली, यही इनका यात्रा वृत्तांत है। विकल्प नंबर ए इसका क्या होगा? सही होगा। प्रश्न संख्या 39 है, देखिए ग्रामांचल से संबंधित उपन्यास है, तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए अलग अलग वैतरणी। और अलग अलग वैतरणी किसका उपन्यास है इसके बारे में भी जानकारी जरूरी है, तो एक बार इसको भी देख लें। निम्नलिखित बोली क्षेत्र युग्मों से कौन सा सही है? तो देखिए सही पूछा गया है इसमें से कि कौन सा इसमें सही है। ब्रज, मथुरा, भरतपुर, एटा, रामपुर, फिर है बुंदेली, झांसी, जालौन, दतिया और ग्वालियर। तो देखिए प्रश्न संख्या 40 का उत्तर बी ही होना चाहिए, है ना, कि इसका जो बोली क्षेत्र कौन कौन से हैं? झांसी, जालौन, दतिया और ग्वालियर। और इन बोलियों को याद करने की ट्रिक भी दोस्तों हमने डिस्कस की हुई है कि बोलियों को कैसे आप याद रख सकते हैं। इसके लिए भी आप हमारे जो वीडियो बनी हुई हैं उनको देख सकते हैं एक बार, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, सिद्धों ने चर्यापदों की रचना किस भाषा में की है? तो इसका जो सही उत्तर था देखिए वो है आपका विकल्प नंबर बी, अवहट्ट, है ना। नेक्स्ट देखिए, सूरसागर की रचना का आधार क्या है? तो जितने भी हमारे कृष्ण कवि हैं सब क्या है, श्रीमद् भागवत पुराण, तो अधिकतर क्या है यही है, ठीक है। तो इसका क्या है, इसका आधार भी श्रीमद् भागवत पुराण है। नेक्स्ट देखिए 43, बालकृष्ण भट्ट के निबंध किन पत्रों में प्रकाशित होते थे? तो बालकृष्ण भट्ट हिंदी प्रदीप और दूसरा ब्राह्मण, जो कौन किसकी है पत्रिका, और ये आपका प्रताप नारायण मिश्र का। और नेट की परीक्षा में ये दोनों पूछे गए थे, है ना। तो हिंदी पत्रिकाओं को भी पढ़ना बहुत जरूरी है, यहाँ से एक आधा प्रश्न जरूर पूछा जाता है। नेक्स्ट देखिए अगला जो प्रश्न है, आकाशदीप की मूल आधार भूमि क्या है? तो आकाशदीप जो कहानी है देखिए किसकी कहानी है ये, ये भी आपको पता होना चाहिए, है ना। तो इसकी मूल आधार भूमि क्या है ये पूछा गया है। तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए वो होगा विकल्प नंबर डी, मन का गहन अंतर्द्वंद्व, ठीक है। तुलसी ने राम के उसी प्रकार प्रिय होने की अभिलाषा की है जिस प्रकार कामी को स्त्री होती है। तो विकल्प नंबर ए इसका क्या था, सही उत्तर होना था। नेक्स्ट देखिए, अन्याय चित्र है, है उदर शक्ति, कहते छल छल हो गए नयन कुछ बूंद पुनः ढलके दृग जल, है ना। तो राम की शक्ति पूजा की ये पंक्तियां हैं, ये पता हमें इसी प्रश्न से चला, ठीक है। तो प्रश्नों से प्रश्न बनते हैं, ये मैंने पहले भी कह दिया आपको। और इन पंक्तियों में राम की आंखों से आंसू टपकते देख हनुमान ने वहां रखे छत्रदंड को तोड़ दिया, या धरती में पड़ गए, या फिर राम के पैरों पर कर, पड़कर हनुमान कसमसाकर रह गए। तो इसका जो सही उत्तर होना था देखिए वो होना था आपका विकल्प नंबर सी, राम के पैरों को पकड़कर वो क्या है कसमसाकर रह गए हनुमान जी, ठीक है। तो सही उत्तर सी था इसका। नेक्स्ट देखिए, परिवर्तन कविता में परिवर्तन के लिए किसका रूपक प्रयुक्त हुआ है? तो देखिए इस प्रश्न का जो सही उत्तर होगा वो होगा आपका विकल्प नंबर डी, वासुकी। परिवर्तन लंबी कविता है, किसकी लंबी कविता है ये भी आप मुझे बता सकते हैं। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा आलोचक नई समीक्षा से संबंधित नहीं है? तो इसका जो सही उत्तर है देखिए ये है आपका एफ आर लुईस, ठीक है, सॉरी फोर्टी एट देखिए, इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा बुअलो, क्योंकि बुअलो किससे हैं, ये जादुई यथार्थवाद के प्रतिष्ठापक हैं। जबकि अगर जादुई यथार्थवाद के जो प्रथम शब्द का प्रयोग जो है वो कहाँ किसने किया था, फ्रेंज रोह ने किया था। ये प्रश्न भी बहुत बार पूछा जाता है। तो बुअलो क्या है, ये नहीं है इसमें, ठीक है। विकल्प नंबर बी इसका क्या होगा, सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है देखिए, देवनागरी लिपि की विशेषता नहीं है। तो देवनागरी लिपि की जो विशेषता है देखिए वो आपका विकल्प नंबर बी है, वर्णात्मकता, वो इसकी विशेषता नहीं है, बल्कि ये क्या है, आक्षरिक है, ठीक है ना। जैसे इसको उच्चारित किया जाता है वैसे ही इसको लिखा भी जाता है, ठीक है। देवनागरी लिपि की ये विशेषता है, वर्णात्मकता इसमें नहीं है। नेक्स्ट है देखिए, इनमें से कौन सी ध्वनि तालव्य नहीं है। तो उच्चारण स्थान से देखिए पूछा गया है, उच्चारण स्थान पर भी व्याकरण के नाम से हमारी जो प्लेलिस्ट है वहाँ पर आप उसको चेक कर सकते हैं कि उच्चारण स्थानों को किस तरीके से आप सिंपल ट्रिक के जरिए याद रख सकते हैं। एक बार ट्रिक याद हो जाए आप ज़िंदगी भर जो है उपन्यास जो आपके उच्चारण स्थान है उनको नहीं भूलने वाले हैं। तो यहाँ पर तालव्य पूछा गया है, तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा कि तालव्य नहीं है, ठीक है ना। तो इसका होगा आपका विकल्प नंबर डी, र, ठीक है। तो र किससे बोला जाता है, ये मूर्धा से बोला जाता है, रीटू रशा नाम मूर्धा, ठीक है। तो इस वाली जो वीडियो में दोस्तों इतना ही हम करेंगे, क्योंकि अगर हम पूरे के पूरे सौ प्रश्नों को इस लेक्चर में ही समाहित करने की कोशिश करेंगे तो बहुत लंबा हो जाएगा। अगले भाग में हम पूरे जो पचास प्रश्न बच गए हैं उनको करेंगे। आपको वीडियो कैसा लगा ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। उपयोगी लगा हो या अच्छा लगा हो तो आप प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बताइए और अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर कीजिए ताकि सब लोगों तक जो हमारी परीक्षा हुई थी उसके बारे में जानकारी हासिल हो सके। एक बार फिर से आप तक आपका बहुत बहुत शुक्रिया अंत तक बने रहने के लिए। जय हिंद।